सरकारी स्कूल में कौन बोलता है पढ़ाई अच्छा नहीं होता है? दूसरों में ये एक डाउट रह जाता है कि वो अपने बच्चे वहाँ नहीं पढ़ा रहे तो मेरे बच्चे वहाँ क्यों एडमिशन करूँ, ये विचार आ जाता है। अच्छे अच्छे जो नेता है सारे के सारे सरकारी स्कूल का प्रोडक्ट लोग हैं।
तो सर, अभी आपने बोला कि जो इकोनॉमिकली वेल ऑफ उनके बच्चों को भी गवर्नमेंट स्कूल्स में पढ़ाना चाहिए, तो आप अपने बच्चे को कहाँ पढ़ा रहे हैं? Hello and welcome to DMK News. इस वक्त मैं खड़ी हूँ government upper primary school Tigdo के कंपाउंड में। जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर स्कूल के नाम पे बिल्डिंग्स बनाया गया है, बट बेसिक नेसेसिटीज़ प्रोवाइड नहीं की गई है। जैसे यहाँ पर सीलिंग्स तो है but they are all in shambles. फिर इतने गर्मी में स्टूडेंट्स के लिए फैंस भी प्रोवाइड नहीं की गई है और फिर टॉयलेट्स है यहाँ पे, लेकिन प्रॉपर वाटर फैसिलिटीज़ नहीं प्रोवाइड की गई है। तो आइए यहाँ के हेडमास्टर से बात करते हैं और जानते हैं कि वो इस infrastructure प्रॉब्लम को लेके क्या सोचते हैं और इनका क्या प्लान्स हैं।
हम लोग जहाँ खड़ा है ये government upper primary school Tigdo, जो कि दोईमुख सर्कल का एक अच्छा खासा स्कूल, पुराना स्कूल है। और मेरे को यहाँ हेड मास्टर के रूप से, रूप में मुझे एज ए हेड मास्टर यहाँ रिसेंटली पोस्टिंग किया है। और जैसे ही मैं यहाँ, मेरे से पहले यहाँ हमारा एक हेड मास्टर था जो युवा बादो करके नाम था, हमारा एक टीचर हेड मास्टर जो था, उनके बाद मैं यहाँ मुझे हेड मास्टर के रूप में पोस्टिंग किया और मैं यहाँ आकर देखा और मुझे तो हर चीज़ तो सही लग रहा है, लेकिन यहाँ के infrastructure मेरे को थोड़ा तकलीफ़ लग रहा है। यहाँ ख़ास करके आप अंदर जाकर देखें तो क्लासरूम का हालत ख़राब है, एक भी क्लासरूम का सीलिंग नहीं है और दीवार लोग इतना इतना मतलब खस्ता हाल में कि किसी भी समय गिर सकता है। बच्चों के लिए एक थोड़ा खतरा का संकेत है इसमें। और दूसरा बात है, जहाँ आदमी रहता है वहाँ पानी का ज़रूरत होता है। यहाँ ना पीने के लिए पानी है, ना बाथरूम के लिए पानी है। आप शायद छोटे मोटे चीज़ में बड़े बड़े इश्यूज रह जाते हैं, लोग मालूम नहीं होता है। यहाँ बाथरूम आप जा शायद जाकर देखें, जो हालत है वो यूज करने लायक नहीं है। और तीसरा बात मैं बोलूँगा, यहाँ इलेक्ट्रिफिकेशन टोटली नहीं है। और मैं हम लोगों को यहाँ एक नया बिल्डिंग अभी तक हैंड ओवर नहीं हुआ है, मुझे उसका आ, इतना पता नहीं है, लेकिन वो बिल्डिंग मिल जाने के बाद थोड़ा कुछ सॉल्यूशंस हो सकते हैं। फिर भी उसमें अभी अभी वो कंप्लीट नहीं हुआ है।
सो, अभी एक नया एकेडमिक सेशन शुरू होने वाला है, बट स्टिल ये जो स्कूल का कंडीशन है इसको तो देख के लगता नहीं है कि अभी ये तैयार है नए स्टूडेंट्स को फिर से वेलकम करने के लिए। तो उसके लिए आप लोग क्या प्लान्स है, आई I mean mean, क्या चाहते हैं आप लोग कि गवर्नमेंट क्या करे?
ऐसा है कि जून वन को स्कूल खोला जाता है, यह हमारा गवर्नमेंट रूटीन है। तो हम लोग फर्स्ट टाइम कल हम लोग एसएमसी मीटिंग फर्स्ट टाइम हम ये इनवाइट किया था और एसएमसी सारे लोग आए। कल मीटिंग हम लोग एसएमसी चेयरमैन के कोऑर्डिनेशन के माध्यम से हम लोग मीटिंग किए हैं। जो जो प्रॉब्लम है उसको, जैसे पानी का इश्यूज़ है, बाथरूम इश्यूज़ है वगैरह वगैरह है, उसको उन लोगों को एड्रेस कर दिया कल। वो लोग कहीं कहीं कहाँ कहाँ रिप्रेजेंटेशन देंगे, वो लोग देंगे। और मुझे यकीन है और मेरे पास आइडिया भी है, एज ए मैं एजुकेशन प्लानर हूँ डिस्ट्रिक्ट का, मुझे मालूम है कैसे एकेडमिक स्टार्ट करना है। वैसा नहीं कि एकेडमिक स्टार्ट करने के लिए बहुत बड़ा बड़ा infrastructure हो, ऐसा नहीं है। मन में इच्छा शक्ति होना पड़ेगा और जैसे हालत है उस हालत में हम इस तरीका से एकेडमिक को स्टार्ट करने की कोशिश करूँगा। बाद में पब्लिक कोऑपरेशन देगा, एसएमसी मेंबर्स लोग कोऑपरेशन देगा और साथ में यहाँ के पंचायत लीडर्स लोग अगर कोऑपरेशन देगा, हम लोगों को कोई infrastructure हेल्प करता है, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि बाय जून, जुलाई और अगस्त तक हमारा एकेडमिक जो है फुल सेट, फुल एकदम फुल स्विंग में चलना शुरू, चलने लगेंगे।
जब हम लोग बात करते हैं infrastructure की ना, then it doesn't only consist of the building. यहाँ पे जो सैनिटरी प्रॉब्लम्स है, टॉयलेट्स तो खड़ा कर दिया बट फुली फंक्शनिंग नहीं है, तो उसके बारे में क्या?
टॉयलेट इश्यूज ज़्यादा तक है, उसका पानी के लिए हम लोग कल जो एसएमसी फर्स्ट मीटिंग हुआ है उसमें पूरा यहाँ के पंचायत लीडर्स इंक्लूडिंग गोलो न्यूकिया जो ग्राम चेयरपर्सन है, वो जो यूपिया गांव का है, वो यहाँ का ग्राम चेयरपर्सन है और यहाँ का Tigdo का जितना ग्राम सेगमेंट का रिप्रेजेंट ग्राम मेंबर्स लोग है वो लोग, और हमारा जो स्कूल का चेयरमैन है तेरी अंटोनी, वो सारा हम लोग एक साथ कल बैठ करके हम लोग डिसाइड किया है कि एक सप्ताह का अंदर में यहाँ में पानी जो वाटर सप्लाई है उसको वो लोग बोला सरप्लस वाटर सप्लाई अवेलेबल कर देंगे। और सुना है कुआं जहाँ तक है, एक कुआं पड़ा है वो तो सोर्स उसमें पानी ख़त्म हो गया, इसमें पानी नहीं है। दूसरा वाला में शायद कुछ पानी है, उस, उसको निकाल के कैसे यूटिलाइज में लाएगा उसको विद इन ए वीक में वो लोग प्रॉमिस करके गया है। सरकारी स्कूल में जहाँ तक एडमिशन ड्राइव है, मैं केवल नहीं, जितना भी सरकारी स्कूल है वहाँ का जो रिस्पॉन्सिबल हेडमास्टर को और प्राइमरी स्कूल का इंचार्जेस को मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि जून वन से एडमिशन ड्राइव अच्छा से करें। हम लोग लेट स्टार्ट का वजह से बच्चे सारे के सारे दूसरे प्राइवेट स्कूल में चले जाते हैं और हम लोग जब जून दस पंद्रह के बाद एडमिशन के लिए बच, बच्चों की तलाश में लग जाते हैं, तब तक बहुत बच्चे दूसरे स्कूल जा चुके होते हैं। जैसे प्राइवेट स्कूल सामने में बहुत प्राइवेट स्कूल्स है। यहाँ मेरा एक यही सबसे अनुरोध है, सरकारी स्कूल में कौन बोलता है पढ़ाई अच्छा नहीं होता है। यहाँ अरुणाचल प्रदेश में आप देखिए, इवन ऑल इंडिया लेवल पे भी देखिए, अच्छे अच्छे जो नेता है और अच्छा खासा जो ऑफिसर्स लोग हैं, सारे के सारे एक्चुअली सरकारी स्कूल का प्रोडक्ट लोग हैं, देश चला रहे हैं सरकारी स्कूल का प्रोडक्ट लोग हैं। मैं ये कंडेम नहीं करता कि प्राइवेट स्कूल ख़राब है, ऐसा नहीं है, प्राइवेट स्कूल भी बहुत अच्छा है, लेकिन हमारे यहाँ एक मन में एक ऐसा दिमाग में बैठ गया है कि सरकारी स्कूल में पढ़ाई अच्छा नहीं होता है, ऐसा नहीं है। एक्चुअली सरकारी स्कूल में ओवरऑल डेवलपमेंट होता है, एज ए कंप्लीट सिटीजन होके निकलता है बच्चा जो सरकारी स्कूल में। और मैं एक चीज़ यहाँ क्लियरली बोलूँगा, जब तक सरकारी स्कूल में आप ग्राम मेंबर का बच्चा, इस गांव का ग्राम मेंबर का बच्चा, एग्जाम्पल ग्राम चेयरपर्सन का बच्चा, स्कूल मैनेजमेंट कमेटी चेयरमैन का बच्चा, हेड मास्टर का बच्चा, उसका टीचर कॉलीग्स का बच्चा जब तक उस स्कूल में नहीं पढ़ेगा तब तक आप अपने में कॉन्फिडेंट नहीं होगा। और दूसरों में ये एक डाउट रह जाता है कि वो अपने बच्चे वहाँ नहीं पढ़ा रहे तो मेरे बच्चे वहाँ क्यों एडमिशन करूँ, ये विचार आ जाता है। इसलिए मेरा एक रिक्वेस्ट है, पूरा सोसाइटी से भी रिक्वेस्ट है, सरकारी स्कूल में विश्वास रखे और गांव का जो जो थोड़ा इकोनॉमिकली स्ट्रांग और जो इकोनॉमिकली अच्छा वाला फैमिली का, वो लोग का बच्चा पहले पहले सरकारी स्कूल में पढ़ना चाहिए, तब बाकी लोग देख करके आएंगे। और जब आप गांव का कोई लीडर का बच्चा पढ़ेगा तभी उसी स्कूल का टीचर लोग भी पंक्चुअल होगा, at least check and balance होगा। और कम से कम उनका मन में एक बैठ जाएगा कि पढ़ा लिखा जो गांव का सिटीजन का बच्चा लोग हमारा पास पढ़ रहा है तो हमको भी अच्छा से ड्यूटी करना है, एक विचार आ सकता है। तो मैं ये चेंजेस सबको लाने के लिए, ये एक तरीका को अपनाने के लिए सबको अनुरोध करूंगा। और गांव वालों को मैं रिक्वेस्ट करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा आप दाखिला दे, एडमिशन करें सरकारी स्कूल में, और ख़ास करके यह Tigdo मिडिल स्कूल में। इस बार से मैं जून 1 से स्कूल खुला रहेगा, सबको रिक्वेस्ट करूंगा आप लोग दमादम यहाँ एडमिशन करें और एक साल अपने बच्चों को पढ़ा के देखें। और मैं कोशिश करूंगा हमारा टीचिंग स्टाफ कॉलीग्स को ऐसा मैं उन लोगों के साथ में एडमिनिस्ट्रेशन दूंगा, एटलीस्ट एज ए, बल्कि दुखी में नहीं, खुशी खुशी वो लोग अच्छा से पढ़ा सके। एडमिनिस्ट्रेशन ऐसे देने कोशिश करूंगा कोऑपरेशन के साथ में।
तो सर, अभी आपने बोला कि जो इकोनॉमिकली वेल ऑफ है ना, उनके बच्चों को भी government schools में पढ़ाना चाहिए, तो आप अपने बच्चे को कहाँ पढ़ा रहे हैं?
मैं आपको बता दूं, मेरा पहला बेटी जो कि डिस्ट्रिक्ट का एक टॉप 10 कॉमर्स स्ट्रीम में से थी क्लास 12 में, आ, बेटी का नाम कारा ओना है, वो भी पूरा का पूरा government school से पढ़ के आई है। जस्ट उसका फाउंडेशन बीकेवी में की थी, आ, निर्जुली में, दोईमुख हायर सेकेंडरी से 12 करके डिस्ट्रिक्ट का टॉप 10 में से एक होके अभी बाहर पढ़ रही है। और मेरी दूसरी वाली बेटी भी सरकारी स्कूल से पढ़ी है और वो नवोदया में एडमिशन हुआ है और नवोदय एंट्रेंस पास करके वहाँ पढ़ रही है। और तीसरी वाली भी मेरी बेटी अभी अभी घर में बैठी है और जब ये जून वन को यहाँ स्कूल स्टार्ट होगा वो मेरे साथ यहाँ Tigdo मिडिल स्कूल में ज्वाइन करेंगे। वो यहाँ क्लास सिक्स में पढ़ेंगे।
इस साल आने वाला एकेडमिक 2023 और 24 का एकेडमिक आने वाला हम लोग कैसे चलाएगा उसको कल हम लोग मीटिंग बैठाया है। एसएमसी चेयरमैन कम यहाँ का जितना पब्लिक लीडर है और सीनियर सिटीजन हम लोग कल पर मीटिंग बैठा है जो कि 2023 और 24 का एकेडमिक सीजन उस इसके लिए और under the leadership of chairman Golon Yukia के अंदर से हम लोग एसएमसी मीटिंग बैठा था कल। और हम उम्मीद करता है हमारा अभी इस साल 2023 और 24 का आ, नया एक <clears throat> हेडमास्टर आया है जो कि आर के रॉब सीनियर टीचर है प्लस अच्छा हेडमास्टर है। तो मैं उम्मीद करता हूँ हेडमास्टर सर और हम हम दोनों मिलके उसका साथ तो हम लोग का एसएमसी चेयरमैन फुल्ली कोऑपरेट होगा जो कि एसएमसी टीम हेडमास्टर का साथ। इसीलिए हम लोग आने वाला साल को रिजल्ट को हम चाहता है हंड्रेड से कम से कम 99 परसेंट एश्योर करता है। अंदर दी हेडमास्टर सर की अंदर में हम लोग देखना चाहता है। इंटर सिक्सटीन Tigdo पंचायत का जो यहाँ में मिडिल स्कूल का रिकॉर्ड से अच्छा हो, वही मेरा कहना चाहता है, जो कि हेडमास्टर साथ ही साथ जितना टीचर स्टाफ है, मेरा टीचिंग स्टाफ है आने वाला एकेडमिक सीजन को रिजल्ट को मैं हंड्रेड से हंड्रेड नहीं बोलूँगा, 99 परसेंट एश्योर करता हूँ कि अच्छा होगा बोल के। Thank you.
तो अभी हमने इस स्कूल के हेडमास्टर और एसएमसी चेयरमैन से जाना उनके प्लान्स इस स्कूल के फ्यूचर को लेके। तो हम यही आशा करते हैं कि स्कूल के स्टूडेंट्स को जल्द से जल्द एक प्रॉपर infrastructure मिले with quality education. This is Rim Tahi Nabam with camera person Nabam Joseph, DMK News.